Jain guys, hopefully studies are going well and we come with a good cool notification आप सभी के लिए। My name is Priyal and आपके लिए नोटिफिकेशन आ गया है IBPS CLERK 2024 का। अरे कैसे मैम, एकदम से बोला गया था ना फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन आउट होने वाला है, लेकिन एक शॉर्ट नोटिस है। क्लियर है, ये आपका एक शॉर्ट नोटिस है जो हमें नजर आ रहा है, जो आपका एक काइंड ऑफ नोटिफिकेशन ही है, क्योंकि नोटिफिकेशन का अंदाज आपको पूरे तरीके से रहता है। नोटिफिकेशन में जनरली लिखा क्या रहता है वो भी मैं बताऊंगी, और इस शॉर्ट नोटिस में क्या है हर चीज एक डिटेल फॉर्मेट में हम समझने वाले हैं। ठीक है, तो एक शॉर्ट नोटिफिकेशन आउट हुआ है, लेकिन आप सभी लोग अगर हम पे विश्वास करें तो ये नोटिफिकेशन जो आउट हुआ है आपके लिए एक एक्चुअली नोटिफिकेशन से कम नहीं। ठीक है, तो आप सभी लोगों को वेलकम करती हूँ SLV Banking Guru में, और जल्दी से सब्सक्राइब करो चैनल और आओ मेरे साथ आज देखते हैं आग लगाई है तुम्हारे आईबीपीएस ने। Okay guys, so go ahead, आग लगा दी है आईबीपीएस ने, नोटिफिकेशन जो रिलीज कर दिया है तुम्हारे संडे को बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बना दिया गया है। तो जल्दी से फोकस करें, ये आपका नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन जब आप देख रहे हो तो आपको मैम दिख नहीं रहा है, तो थोड़ा सा जूम अप करते हैं। इस नोटिफिकेशन में एक वेबसाइट का नेम डला है जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपकी आईबीपीएस की, तो इस पे फोकस करिएगा। ये नोटिफिकेशन आपको इसी वेबसाइट में नजर आएगा और इस नोटिफिकेशन में क्या क्या है मैं जल्दी से आपको पांच मिनट लेके सब कुछ समझाने वाली हूँ, प्लीज मेंटेन करिएगा। जैसे ही जैसे आप इस नोटिफिकेशन को देखोगे तो आपको जुलाई में एक से इक्कीस तारीख तक रजिस्ट्रेशन डेट्स दी गई हैं और मॉडिफिकेशन डेट्स भी यही दी गई है। मतलब जो आपका कल से स्टार्ट होने वाला है जुलाई, उसमें एक से इक्कीस तारीख तक आप क्या कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन अभी नोटिफिकेशन आना बाकी है माय दोस्त। ठीक है, अब ये शॉर्ट नोटिफिकेशन के तरीके से नजर आ रहा है। अब आपके प्रीलिम्स जो कंडक्ट होने वाले हैं वो कितने तारीख को कंडक्ट होने वाले हैं, ये बारह से सत्रह के बीच में कंडक्ट होने वाले हैं कि बारह से सत्रह। वैसे हमारे पास ऑलरेडी एक टेंटेटिव डेट थी, लेकिन टेंटेटिव डेट थोड़ी सी पीछे शिफ्ट थी। क्या डेट थी वो भी मैं बता देती हूँ, चौबीस, पच्चीस और इकतीस थी, लेकिन इस नोटिफिकेशन में वो थोड़ी सी आगे शिफ्ट होती हुई नजर आ रही है। प्री कंडक्टेशन मतलब प्रीलिम्स की एग्जामिनेशन की, क्लियर है। Conduct of the pre exam training clear है। तो आप सभी लोग यहाँ ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अगस्त में ये जो डेट्स हैं इन्हीं में आपके पेपर्स कंडक्ट कराए जाएंगे। अब जब आपका पेपर कंडक्ट कराया जाएगा तो बस अगस्त खत्म होते ही सितंबर में आ जाएगा आपका रिजल्ट, और सितंबर में जैसे ही रिजल्ट आएगा फिर आएगा भाई अक्टूबर में आपका मेन मेन मेंस की एग्जाम। ठीक है, तो तेरह अक्टूबर आपका टेंटेटिव एग्जामिनेशन डेट है जिसमें आप मेंस की तैयारी करोगे। क्यों? क्योंकि मैम तेरह अक्टूबर में मेंस आपका डिक्लेयर है, जितने बच्चे क्वालिफाई करेंगे प्रीलिम्स उनका तेरह अक्टूबर में मेंस का पेपर है। तो इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं हमारे थ्रू। जैसे आप एग्जाम्स को देखें तो एग्जाम की जो डेट है वो मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है, एग्जाम की नोटिफिकेशन डेट बता दी है, फॉर्म फिलिंग डेट बता दी, हर एक डिटेल आपके सामने दिख रही है इस शॉर्ट नोटिस में। लेकिन मैम डेट अकेला पता होने से कुछ नहीं होता, ये बताइए कि कितना क्या पढ़ना है, कितने क्वेश्चंस कितने पूछे जा रहे हैं।
सबसे पहली चीज, हर चीज आज डिस्कस करने वाले हैं, बस पांच मिनट दीजिएगा। प्रीलिम्स सबसे पहले तुम देने जाओगे, प्रीलिम्स में आते हैं तीन सब्जेक्ट्स, क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश। क्वांट और इंग्लिश जो होता है वो अदर टीचर्स लेते हैं, मैं रीजनिंग पढ़ाती हूँ। क्वांट और रीजनिंग जो है वो पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे हर क्वेश्चन के लिए। आपको यहाँ पे सेक्शन वाइज आपका बीस बीस मिनट का टाइमर चलता है कि 20 मिनट के लिए एक सेक्शन आपके लिए ओपन होता है, उस 20 मिनट में आप उस सेक्शन को अटेम्प्ट करो तो 20 मिनट में आपको 35 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं। सिमिलरली अगर आप नोटिस करें ऊपर मेरे कि यहाँ पे 20 मिनट में आपको 35 क्वेश्चन रीजनिंग के लिए, लेकिन यहाँ पे इंग्लिश के लिए थोड़ा सा ज़्यादा 20 मिनट में इंग्लिश के लिए आपको 30 क्वेश्चन करने रहते हैं। मतलब कुल मिला के जो आपका क्वांट और रीजनिंग रहता है इसमें आपको कम समय मिलता है, लेकिन क्वेश्चन ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन इंग्लिश में आपको क्वेश्चन कम रहते हैं, कम समय जाता है। ये समहाउ बच्चे मैनेज करते हैं। इसके बाद आता है एज लिमिट कि हमारी एज लिमिट क्या होनी चाहिए। तो अगर आप 20 से 28 साल के हैं तो आप आराम से इस पेपर को दे सकते हैं, लेकिन अगर आप कैटेगरी वाइज भी बिलोंग करते हैं तो आपको रिलैक्सेशन 5 और 2 ईयर्स का है। उसके बाद आता है भाई हमारा मैम प्रीलिम्स तो निकल जाएगा, हमें विश्वास है, तैयारी हमारी बढ़िया चल रही है, नहीं चल रही है तो महापैक चल भी रहा है, अवेल करो, ठीक है। जो आपका मेंस है 2024 का, उसमें ये बेसिक सा पैटर्न होता है, हर बार नोटिफिकेशन में नजर आता है, तो एक बार फोकस करिएगा। मैं ज़्यादा है तो अपने आप को हाइड कर देती हूँ, जरा फोकस करिए। ये जो आपका नोटिफिकेशन है इसमें जनरल अवेयरनेस आता है आपको 50 क्वेश्चन, क्वांट आते हैं 50 क्वेश्चन, आपके रीजनिंग के आते हैं 50 क्वेश्चन, क्लियर है। इंग्लिश के आते हैं 40 क्वेश्चन, मतलब कुल मिला के 190 क्वेश्चन की पारी रहती है। लेकिन इस 90 क्वेश्चन की पारी में मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन थोड़े से अलग रहते हैं। जैसे 50 क्वेश्चन के लिए 50 मार्क्स सीधे सीधे, मतलब एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क मिलता है, कहाँ, जनरल अवेयरनेस में। क्वांट के लिए भी सिमिलर, एक क्वेश्चन एक मार्क, लेकिन यहाँ पे रीजनिंग में कुछ पैटर्न अलग रहता है। रीजनिंग भले 50 क्वेश्चन रहते हैं लेकिन 60 मार्क्स नजर आते हैं, मतलब 10 मार्क्स का हाइक नजर आता है आपको रीजनिंग में। सिमिलरली आपको इंग्लिश में 40 क्वेश्चन नजर आते हैं, तो मतलब कुल मिला के जितने क्वेश्चन हैं उनमें से 10 क्वेश्चन इंग्लिश में कम रहते हैं। तो आप टोटल करें तो 200 मार्क्स का आपका पेपर नजर आता है, लेकिन यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन भी अलग रहता है। जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश के लिए आपको 35 मिनट मिलते हैं, हालांकि आपके क्वांट और रीजनिंग थोड़े से हैवी जाते हैं और इनमें आपको 45 मिनट मिलते हैं। कुल मिला के आपको 160 मिनट मिलते हैं, इसमें आपको पूरा मेंस क्लियर करना पड़ता है। अब मैम थोड़ा सा अंदाज दे दीजिए कट ऑफ का। तो कट ऑफ का जो रेंज रहता है वो कट ऑफ का रेंज वैसे तो बोला जाए कट ऑफ का रेंज आपका वेरी करता है। अभी जो हाईएस्ट कट ऑफ देखा गया है वो देखा गया है 86.5 आउट ऑफ 100 मार्क्स। किस में भाई? ये हमने उड़ीसा में देखा है कि उड़ीसा का हाईएस्ट कट ऑफ गया था लास्ट ईयर। और जैसे आप एमपी और इन सब जगहों का देखें तो एमपी, जैसे मैं एमपी से बिलोंग करती हूँ तो एमपी का कट ऑफ गया था लास्ट ईयर ये, ठीक है। आपके लिए शॉर्ट वीडियोस आते रहेंगे जिसमें मैं कट ऑफ बताऊंगी। तो कट ऑफ की रेंज यही वैरी करती है आपकी, ठीक है, 78, 76, 79, 82 इस पैटर्न में ही वैरी करती है। अकॉर्डिंगली स्टेट की वैरी करती है। मैक्सिमम मैंने बता दिया है आपको कि मैक्सिमम कट ऑफ इतना गया था।
क्लियर है गाइस? सो होपफुली आप सभी लोगों को समझ में आना चाहिए ये चीज़। प्लस आप, आपको एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो है आपकी इन हैंड सैलरी। जब आप सैलरी की बात करते हो तो क्लर्क आपको प्रोवाइड करता है अप्रॉक्सीमेटली 75 के, मतलब पचहत्तर हज़ार आपको आते हैं इन हैंड, प्लस अलाउंस भी आपको डिटेल में मिलेंगे। ठीक है, तो आप सभी लोगों से निवेदन है ये शॉर्ट नोटिस आप लोग सभी लोग एक तरीके से आपको बहुत हेल्प करने वाला है। और अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से टारगेट बैच पे भी इनरोल कर सकते हो। आरआरबी क्लर्क पीओ का तो चल ही रहा है, संग ही संग इसको भी ले दीजिए। उसके बाद महापैक और हमारा मेन पैक भी है जिसको आप इस रेंज में अवेल कर सकते हो। क्लियर है? सो आपके लिए सारी चीज़ें डिटेल हम सब अलॉय कर रहे हैं। सो होपफुली आप सभी लोगों को ये डिटेल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी होंगी और ये शॉर्ट नोटिस अगर पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता है बॉस। ठीक है, जय हिंद, जय भारत, खूब पढ़ो और खूब आगे बढ़ो। धन्यवाद।